देखिए, कल मैंने LCM स्टार्ट कर दिया था, LCM और SCF होता क्या है वो बताया था, तो क्या है LCM? बताईए आप, दो या दो से अधिक संख्याओं का LCM यानि की लासा, वा छोटी से छोटी संख्या होती है, जो दी गई संख्याओं से पूर्टा विभाजित होती है, याद र मासा, वहाँ बड़ी से बड़ी संख्या है, जो दी गई संख्याओं को पूर्टा विभाजित करता है, मासा का काम क्या होता है? कटना, यही बताया था मैंने आपको ध्यान दिजेगा, लासा और मासा, लासा काटता है, इस चीज़ को आप दिमाग में रखिएगा, डेफन एकदम clear होनी चाहिए definition बन कैसे रहा है सीधे आपका जो नाम है उसी के हिसाब से आपका definition तयार हो रहा है लगुत्तम समापवर्थ और महत्तम समापवर्थ तक नाम में कोई confusion नहीं होना चाहिए कल मैंने LCM निकालने का आपको prime factorization method बताया division method बताया और shortcut भी बताया जिसके माध्यम से आप LCM औरल निकाल सकते हैं इस पर आपको practical करवाई गई है अब आईए हम लोग class lecture sheet के question solve करेंगे sheet आपकी modified है नए सवाल जोड़े गए इसमें CL के option भी बनवा दिये गए है क्योंकि यहां पर जो question होते हैं GTO बहुत सारे सवाल हो जाते हैं तो GTO के लिए option होना जरूरी है इसलिए मैंने इसके option भी update करा दिये हैं answer नहीं रहेगा इसका क्योंकि CL के बेटा सारे question हमें ही कराने हैं PS में जो आप पूछेंगे वही मैं बताऊंगा तो आप एक एक चीज question note करके उसका solution note करते जाएंगे आपका यही notes complete होगा जो आगे revision में भी काम आएगा चलिए CL के सारे question note करना जरूरी होता है PS के question note करना जरूरी नहीं है पहले सवाल के बाद हम दूसरे सवाल पर आएंगे पहला तो कल हो गया था दूसरा क्या है सवाल सामने ले आईए वह चोटी से चोटी संख्या ग्यात कीजिए जो 18, 21, 24, 27 से पूरी पूरी तरह से विभाजित है विभाजित होने वाली बेटा संख्या आपको बताना है तो दो से अधिक संख्या हैं यहां पर इन सबसे commonly divide होने वाली संख्या क्या होगी बताए इसका समापवर्थ होगी और वह चोटी से चोटी होनी चाहिए यानि कि वो क्या होगी लगुत्तम समापवर्थ होगी परिभाशा से समझ में आ गया कटने वाली चोटी से चोटी संख्या बतानी है तो 100% यहां क्या निकालना है LCM क्यों निकालना है LCM आप इन सबका जब कॉमन अपवर्थ देखेंगे मतलब कॉमन मल्टिपल देखेंगे तो मल्टिपल ही दी गई संख्या से कटता है कल मैंने आपको बताया था यदि किसी संख्या का कोई मल्टिपल लिख रखा है आपने तो वो मल्टिपल उस संख्य तो इन सभी संख्याओं का हमको common multiple लेना है 18 का 21 का 24 का 27 का आ रहा है समझ में clear रहीएगा यह चीज अच्छे से कोई doubt तो नहीं अब देखिए अभिष्ट संख्या जो होगी दूसरे number का question है अभिष्ट संख्या रिक्वाइड नम्मर जो होगा अठारा एकिस चौबिस सताइस का LCM आप LCM निकालने की दो विधी जानते हैं उसमें भाग विधी का आप प्रयोग कर सकते हैं इसका LCM निकालने में लेकिन हम और लाइए निकालते हैं इसका LCM हर एक बच्चा देखेगा सबसे बड़ी संख्या इसमें क्या है बेटा 27 है 27 लिख लिया क्या 27 27 से कट रहा है ठीक है ध्यान से देखिएगा क्या यह 27 18 से कट रहा है क्या 21 से कट रहा है क्या 24 से कट रहा है नहीं कट रहा है 18 से इसलिए नहीं कट रहा है क्योंकि 18 के सारे factor यहाँ उपलब्द नहीं है 27 का मतलब हो गया 3 की पावर 3, और 18 का मतलब होता है 3 की पावर 2 into 2, 18 का मतलब यह होता है naw gi una 18, तो बैठा यहा थी की पावर 3 है, तो 3 वाली चीज तो मिली रही है, लेकिन 2 वाली चीज नहीं मिल रही है, तो 2 से क्या कर देंगे multiply, तो 27 दूना क्या हो गया चाववन ध्यान दीजेगा यह हो गया चाववन आपका तो यह आपका 18 से कटने लाइक हो गया अब देखी क्या यह 21 से कटेगा आप जानते हैं 21 के सारे फेक्टर इसमें उपलब्ध नहीं है इसलिए 21 से नहीं कट रहा है तो 21 का मतलब होता है तीन गुड़े 7 क् साथ उपलब्ध नहीं है इसलिए बेटा सास से भी गुड़ा कर देंगे ध्यान दीजे क्या यह 24 से कटेगा तो 24 का मतलब होता है तीन गुड़े 2 की पावर 3 तीन गुड़े, दो की घात तीन, ध्यान दीजेगा, तो बेटा, तीन तो है यहाँ उपलब्द, लेकिन दो की घात तीन उपलब्द नहीं है, केवल दो उपलब्द है, तो आप किस से मल्टिप्लाई करेंगे, बताएगा, चार से या टू की पावर टू से, जो भी कह लीजे चार से, तो अब यह किस से कटने लाइक हो गया, 24 से भी कटने लाइक हो गया, यह जो आपके सामने लिखा हुआ है संख्या, यह आपका 27 से तो कठी रहा था, यह आपका 28 से भी कटने लाइक हो गया, एक किस से भी कटने लाइक हो गया, और 24 से भी कटने लाइक हो गया, बे चोटी से चोटी भी है, ये method बन होगा, ये बेटा exam का तरीका नहीं है, हमने आपको number system में पढ़ाया है divisibility rule, तो divisibility rule के सहारे, आप इन सब प्रश्णों का उत्तर देंगे, देखे divisibility rule मैंने तो number system में पढ़ाया है, बहुत सारे नए बच्चे भी हैं, जिनों ने admission लिया है, LCM SCF से, लासा मासा से LCM लिया है, तो उनको भी divisibility rule, या तो मैं class लगा दूँगा YouTube पे, या तो राहूल सर class लगा देंगे YouTube पे, तो cover हो जाएगा आपका divisibility rule, वैसे मैंने अपने leave o learn वाले batch में पढ़ाया है divisibility rule, तो exam का जो तरीका होता है, ऐसे प्रश्णों का, ये नहीं है, कि पूरा batch क्या calcium निकाल रहा है, नहीं, आप सीधे उत्तर टिक करिए ना, आपका ये तरीका होना चीए, तो हम जब भी काम करेंगे इस पर exam में, तो method 2 से ही करेंगे, और method 2 बेटा क्या है हमारा, GTO, और GTO में पहला option क्या है, 1512 है, दूसरा option क्या है, 1517 है, देख के ये answer मि बता पाऊंगा, विभाजिता का नियम बता नहीं पाऊंगा, उसका केवल प्रयोग करूँगा, ध्यान रखियेगा, जिनको आता है, उनको तो ये तरीका समझ में आएगा, नहीं, तो वो अभी इस तरीके से संतोश करें, इसको सीखें, क्यों LCM निकाला गया है यहां पर, इसको सीखें, बाकी, Divisability Rule जिनको आता है, वो कर लेंगे अच्छे से, और जिनको नहीं आता, उनको आज ही सिखाया जाएगा Divisability Rule, आज ही आपका YouTube का एक lecture तयार होगा, और आप लोग वहां जाकर YouTube में class अटेंट करेंगे, मेरे दवारा तो शायद ना हो पाए वो lecture, वो र सारी चीज़े यही चलाते थे, लेकिन यहां पर अभी कई सारे teacher अल्रेडी उपलब्ध हैं, इसलिए अभी उनको केवल basic basic पढ़ाने के लिए दिया गया, पढ़ाने का यह सब पढ़ा सकते हैं, चली देखी, बेटा देखिएगा, 18, 21, 27, से कटने वाली चोटी से चोटी संख्या चाहिए, तो इन्हीं चारों option में से कोई एक उत्तर सही होगा, सह मत है, इन्हीं चारों में से ही कोई एक उत्तर क्या होना है, तो अगर कोई संख्या बोल दे हम, 24 से कट रही है, 24 आई उठाते हैं, तो वो 4 से भी कटेगी, निश्जित रूप से कोई संख्या अगर 24 से कट रही है, तो 24 के फैक्टर 4 से भी उसको कटना है, तो इन सब में 4 से कटने वाली संख्या ये नहीं है, 4 से कटने वाली संख्या ये नहीं है, 4 से कटने वाली संख्या ये नहीं है, के से विभाजित हो जासे ये बारा बन रहा है तो बारा चार से कटेगा इसका मतलब ये पूरी संक्या आपकी चार से कटेगी ये उननिस बन रहा है उननिस चार से नहीं कटेगा इसलिए ये पूरी संक्या चार से नहीं कटेगी तो ये सब विभाजिता का नियम आपको डिटेल में समझाये जाएगा राहुल सरद्वारा एकदम डीटेल में तो आज की class attend जरूर करिएगा यह आपका divisibility rule वाला है हर एक बच्चा ध्यान दे तो exam का तो तरीका बेटा हमारा यह है लेकिन अभी basic approach हमको यह सीखना है सवाल हमारे यही तो था वह चोटी से चोटी संख्या बताईए जो 18 21 24 27 से पूरी पूरी तरह से विभाज हो जाए नए नए हमारे जो बच्चे हैं उनको डाउट होता है कि क्यों यहां LCM ले रहे है कली मैंने बताया था LCM की परिभाशा क्या है तो परिभाशा पे सटिक बैट रहा है LCM की परिभाशा वेटा क्या है दो या दो से अधिक संख्याओं का LCM वा छोटी से चोटी संख्या होती है जो दी गई संख्याओं से पूर्टा क्या हो जाए विभाजित हो जाए तो यह जो 1512 अब आजाईए गा तीसरे नमबर के question में हर एक बच्चा आए तीसरे नमबर के सवाल में आजाईए हर एक बच्चा आजाए तीसरे नमबर के question में मेरे ऐसे बच्चे भी ये class attend करें regularly आजाएगा ये class जिन्ता offline में admission है वो भी इस class को continue करें कम से कम छोटे चोटे topic तो पढ़े ही लीजे कि बाद में दिक्कत ना हो ठीक है चले देखिए और जब ये topic में YouTube पढ़ा दूँगा तो जब coaching खुलेगी तो offline में ये topic कुछ दिन तक नहीं मिलेगा जब तक ये lockdown वाला जो मानक है वो हट नहीं जाता अभी मानक लगेगा 100-500 बच्चों से ज़ादा class में नहीं पढ़ा जा सकता तो इसलिए ये जो topic में YouTube पढ़ा दे रहा हूँ offline में आगे अभी कुछ दिन तक नहीं पढ़ाऊंगा बाद में पढ़ाऊंगा जिन्होंने offline admission लिया है तो उनको तो offline मिलेगा लेकिन इधर लगातार exam लगे हूँ है इसलिए कोई आए और कहे कि मुझे offline में ये सारे topic पढ़ाईए तो offline में शुरुवात में ये topic नहीं मिल पाएगा मेरे class को live ही आगर कर लिया करिये क्योंकि कब मैं delete करवा दूँगा कोई भरोसा नहीं है चलिए तीसरे number का question है इसको message के माध्धम से डाल दीजे telegram पे जो भी बच्चे हैं ये main main जो छोटे-चोटे topics हैं हर exam में जरूरी होते हैं वो पढ़े offline में अब ये चलेगा तो मेरे ख्याल से अगले session में चलेगा इधर नहीं चलेगा जब coaching अगर अगले महीने खुल भी जाती है तो तीन-चार महीने तक किसी ब्याच में ये topics नहीं चलेंगे ठीक है ये मैं पढ़ा दे रहा हूँ online अच्छे से पढ़े लीजे हर एक बच्चा पढ़ ले offline वाला भी तीसरे नंबर का सवाल है वह छोटी से छोटी संख्या ग्याद दीजे जिसमें यदि आठ नौ बारा तता पंद्रा से भाग दिया जाए तो सदयो तीन-शेश बचे बेटा सबसे पहले हम ऐसे सवालों में छोटी से छोटी विभाजित होने वाली संख्या पता करेंगे अगर भाग करें तो हमेशा क्या है तीन-शेश बचे सवाल छोटे से बड़े की और बड़े रह लगातार तीन-शेश बचे ध्यान रखिएगा तीन क्या हो शेश बचे तो बेटा सबसे पहले हम विभाजित होने वाली संख्या निकालेंगे तो लिखिए यहां पर मैथट वन में आठ नौ बारा पंद्रा से विभाजित होने वाली होने वाली छोटी से छोटी संख्या विभाजित होने वाली संख्या कैसे निकलेगी और छोटी से शोटी भी हो आठ नौ बारा पंद्रा का क्या एल्सियम मेटा भागβिधी से एल्सियम निकाला यहां जा सकता है यहां मैं डायरेक्ट तेलसी हम निकाल के दिखा रहा हूँ, सबसे बड़ी संख्या क्या है इसमें 15, 15 आठ से नहीं कटता, क्यों नहीं कटता, क्योंकि यहाँ पर 8 का कोई factor उपलब्धी नहीं है, तो यहाँ पर पूरा हम 8 से क्या कर देंगे, गुड़ा कर देंगे, देखिएगा, बेटा, यह हो क्यों कटेगा, क्योंकि 12 के सारे factor यहाँ उपलब्ध है, 12 का factor 4 और 3 हो गया, 4 भी यहाँ उपलब्ध है और 3 भी उपलब्ध है, तो यही आपका क्या हो जाएगा इसका, LCM, तो कितना हो गया 360, मिटाई LCM हो गया, शॉर्टकट से निकाल रहा हूँ, मतलब और औरल निकाल हूँ, LCM में, ध्यान दीजेगा, LCM कैसे निकाला जा रहा है, औरल, यही तरीका है, कल वाले method को आप लोग फॉलो करिए, उसी पर practice करिए, LCM औरल निकाल लेंगे, तो यह क्या है 360 हमारी, यह एक ऐसी संख्या है, जो 8, 9, 12, 15 से पूर्ता विभाजित हो रही है, लेकिन यह हमारा उत्तर नहीं है, हमें बेटा ऐसी संख्या बतानी है, जिसमें हम 8, 9, 12, 15 से भाग दें, तो 3, 6 दे, क्या 6 दे, 3, 6 दे, 360 में अगर इनसे भाग कर देंगे, तो यह तो पूरा-पूरा विभाजित हो जाएगा, और अगर बेटा हम यहां 3 जोड दें, ध्यान दीजेग है, अगर 3 इसको हम बढ़ा दे, 3 प्लस कर दे, 3 बढ़ा दे, तो 8, 9, 12, 15 से भाग देने पर यह शेश देगा आपका कितना, 3, सदाओ, हमेशा, यह शेश देगा 3, तो यह अभिष्ट संख्या जो हो जाएगी, अभिष्ट संख्या जो हो जाएगी, वो हो जाएगी, 360 प्लस 3, यानि कि कितना बेटा, 363, हर एक बच्चा ध्यान दे, हाँ, अभिष्ट संख्या हो जाएगी, आपकी 363, करना एक्जाम में कैसे है, GTU, हर एक बच्चा देखेगा, पहला उप्शन क्या है, 360, दूसरा उप्शन है, 363, तीसरा उप्शन है, 120, और चौथा उप्शन है आपका, 120, हर एक बच्चा ध्यान देगा, देखे, तीन शेष आना चाहिए, तो कटने वाली संख्या क्या होगी, तीन कम कर देंगे, तीन कम कर देंगे, तो ये बनेगा 357, ये बनेगा 360, ये बनेगा 117, और ये बनेगा 120, ये हमारी कटने वाली संख्या होगी, हमें चेक करना है कि कट रहा है और वो सबसे छोटे से छोटा है तो देखेगा जो संख्या 8 से कट रही बिटा वो 4 से भी कटेगी तो 4 से कटने लाइक ये नहीं है चार से कटने लाइक ये नहीं है, ध्यान दीजेगा, ये दोनों चार से कटने लाइक नहीं है, देखे तीन हमने कम कर दिया, तो जो हमारे पास आकड़े आएंगे, वो सब इनसे कटने वाली संख्या के ही आकड़े होंगे, ध्यान से देखेगा, ये भी नहीं कट रहा है, तो चेक कर लेते हैं, 9 से कट रही है, तो क्या 120 बेटा पूरा 9 से कटेगा? नहीं कटेगा. क्यों नहीं कटेगा? क्योंकि अंकों का यूग 9 से विभाजित नहीं हो रहा है. तो बचा कौन? 3 कट गएं, बचा केवल यही. 360 आपका सब से कटेगा, और 360 जो होगा, कटाने पर क् 3, 6 देगा. सवाल तो बहुत चोटा था, लेकिन फिर भी GTO सीखते हुए चलिए, क्योंकि आपका एक्जाम का जो तरीका होगा LCM में, ज्यादा तर सवालों में GTO ही होगा. ज्यादा तर सवालों में GTO होने वाला है एक्जाम का जो तरीका है आपके. इस चीज को आपको द चलिए, आगे आ जाईएगा. चौथा नमबर भी सवाल सेम है आपका. हर एक बच्चा देखेगा. वा छोटी से छोटी संख्या ग्याद करिए, जिसमें 6, 8, 12 से भाग देने पर प्रतेक दर्शा में 3, 6 बचेगा. अगर हम बेसिक में पहले जाएंगे, तो यहाँ पर हम सबसे पहले कटने वाली संख्या निकालते हैं. फिर बेटा उसमें हम 3 जोड देंगे, तो 3 शेस देने वाली संख्या आजाएगी. यही हमारा रिक्वाइड नमबर होगा. यही हमारा रिक्वाइड आंसर होगा. बस इतना ही करना है, अगर मैं बेसिक की बात करूँ तो. आईए देखिए चौथे नमबर के कोश्चन पर. मैथट बन देख लीजेगा. 6, 8, 12 का LCM निकालिए. LCM कटने वाली संख्या होती है. तो सीधे क्या होगा बेटा, 12, 12 अगर उठाते हैं तो 6 से कट रहा है, लेकिन 8 से नहीं कट रहा है, तो 12 का multiple लीजिए. क्या होगा? 24. ओरल निकालिए LCM. यह नहीं कि रखके निकालना है. सबसे बड़ी संख्या चू आठ का एक गुड़न्थन यहाँ पर दो उपलब्द नहीं है. दो से गुड़ा कर लीजिए, 12 दुना, 24 हो गया. हो गया काम complete आपका. अब देखी, अभिष्ट संख्या जो होगी, वो क्या होगी? 24 और प्लस, 3. बेटा कितना? 27. यह एक ऐसी संख्या है, 27 जिसमें 6 से, 8 से और 12 से भाग देंगे, तो आपका 3-6 आएगा. 6 से, 8 से और 12 से भाग देंगे, तो 3-6 आएगा. सही है. अब आजाईए, जीटियों करेंगे, तो जीटियों भी हो जाएगा, method 2. Option देखिएगा, 48 है, बी वाला है, 27. बी वाला 24 है, बेटा. C वाला क्या है? 27 है, और D क्या है 51. 3-6-0, 3 बेटा कम करेंगे, तो ये बनेगा 45. 3 कम करेंगे, तो ये बनेगा 24. 3 कम करेंगे, तो ये 21 बनेगा, 3 कम करेंगे, तो ये 48 बनेगा. देखिए. 6-8-12 से इनको कटना चाहिए. तो आपका ये तो कटेगा ही नहीं, 45-6-8-12 से. 21 आपका 6-8-12 से कटेगा ही नहीं. और 24 भी आपका 6,8,12 से क्या हो रहा है? कट रहा है, लेकिन हमसे क्या पूचा है? छोटी से, छोटी संख्या पूचा है, इसलिए हम 48 आंसर नहीं देंगे, हम आंसर क्या देंगे? 24, मतलब संख्या क्या हो गई 27, 24 कट रहा है, तो 27 जो होगा, 6,8,12 से भाग देने पर 3,6 तो प्रथम दृष्टिया भी तो पता चल जा रहा है कि 27 आंसर हमारा क्या है सही है इस तरह से घटाने की भी जरूरत नहीं क्योंकि सवाल बहुत चोटा है कुश्चन बहुत चोटा है सीधे observation से पता चल रहा है कि 27 आपका क्या है आंसर है चलिए आजाईएगा हाँ रिक्वाइड ठीक है ठीक है रिक्वाइड जो नंबर आपको रिक्वाइड है मतलब जो चाहिए आपको ठीक है जो चाहिए आपको उसी को अभिष्ट बोलेंगे ठीक देखिए आपका पाचवे नंबर का बड़ा स्वाल है अकसरी पेपर में यह दिखाई दे जाता वह चोटी से चोटी संक्या वह चोटी से चोटी पूरवर्ख संक्या ग्याद करना है जो 18, 21, 24, 27 से पूरी पूरी तरह से क्या हो जाती हो विभाजित हो जाती हो पाच्वे नंबर का question देखिएगा यहाँ पर method 1 की अगर बात करी जाए तो देखिएगा 18, 21, 24, 27 का निकाली LCM, 2 से कर्टा बेटा कितना आया, 9, 21, 12, 27 सही है, 2 से 9, 21, 6, 27, 2 से 9, 21, 27, 27, फिर तीन से, कितना, 3, 7, 1, 9, फिर तीन से, 1, 7, 1, 3, फिर तीन से, 1, 7, 1, 3, तीन सारी, एक, फिर बेटा सास से, 1, 1, 1, एक, और एक, हो गई कहानी कतम, तो आपने इसका निकाला LCM, ध्यान से देखिएगा, तो LCM तो 18, 21, 24, 27 से कटने वाली संख्या है, क्या रहा है, 2 गुड़े, 2 गुड़े, 2, गुड़े, 3, गुड़े, 3, गुड़े, 3, गुड़े, 3, और गुड़े, 7, फिर या रहा है, इसका गुड़ा कर देंगे, बेटा, तो एक ऐसी संख्या आपको मिलेगी, जो 21, 18, 24, 27 से पूर्टा क्या होगी, विभाजित होगी, लेकिन हमको एक ऐसी संख्या बतानी है, जो पूर्वर्ग हो, तो आईए सबसे पहले मैं नए बच्चों को समझा दू, पूर्वर्ग संख्या, जिसको इंग्लिश में कहते हैं, पर्फेक्ट स्क्वाइर नंबर वो क्या होता है, जैसे बेटा लिखा हुआ है आपका 25, 25 को हम लिख सकते हैं, 5 गुड़े, 5, या लिख सकते हैं, इसको 5 का स्क्वाइर, समझिएगा, तो ऐसी हर वो संख्या, जिसको वर्ग के रूप में बना कर मतलब, स्क्वाइर फॉर्मेट में आप लिख सकें, वो पूर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर् तीजे नहीं, root में लगा कर नहीं करना है, ठीक है, इसको आपको क्या रखना है, धन पूरांक रखना है, ध्यान से सुनिएगा, पूरांक में ही आपको इसको रखना है, समझे इस चीज को, 0 के लिए ले सकते हैं, 0 का square, 0 एक पूर्डवर संख्या बोली जाएगी, यह सारी च है, 8 का square, जैसे बेटा आपका 144 है, 12 का square, जैसे लिखा है 179, यह भी एक पूर्डवर संख्या, इसको लिख सकते हैं 13 का square, लिख सकते हैं कि नहीं, जैसे 100 है, 100 भी एक आपकी पूर्डवर संख्या है, 100 भी क्या है, पूर्डवर संख्या है, इसको आप लिख सकते हैं 10 का square, समझ में आ रहा है 10 का स्क्वायर तो ऐसी हर वो संख्या जिसको आप स्क्वायर पैटन पर लिख सकें वो पूडवर संख्या कहलाएगी समझिएगा इस बात को जिम्मेदारी के साथ तो देखिएगा पूडवर संख्या की खासियत क्या होती है जब उसका गुड़न्थंड करेंगे तो उसके गुड़न्थंडों के दो दो पेर बनते हैं जान रखिएगा पेर बनते हैं जैसे यहां देखिए आपका 64 है 64 को लिखेंगे 2 गुड़े 2 गुड़े 2 गुड़े 2 गुड़े 2 गुड़े 2 2 4 2 6 ठीक यहां देखिए 64 अगर पूरवर संख्या है तो जब इसका गुड़न्थंड करेंगे तो यहां पर संख्या हों के क्या बनेंगे पेर बनेंगे ऐसा कोई भी आपका फैक्टर नहीं बचेगा जिसका पेर जोला ना बने और जोला किसका बनेगा जो एक जैसे होंगे उनी का जोला बनेगा समझेगा यह इसका एक पेर बन गया इसका एक पेर बन गया समझ में आ रहा है आ रहा है कि नहीं तो जो भी आपके पूर वर्ग संख्याए होंगी, उनके पेर बनते हैं गुड़न थंडो के, और अगर गुड़न थंडो का पेर नहीं बन रहा है तो वो पूर वर्ग संख्या नहीं है, समझे इस बात को, जैसे कि हमने उठा लिया बेटा, तीस उठा लिया, तीस का मतलब हो तीन का पेर बना नहीं बना, पांच का पेर बना नहीं बना, अगर कई सारे पेर बन रहा है और किसी एक का भी पेर ना बन रहा हो, तो वो पूर वर्ग संख्या नहीं कहलाएगी, याद रखिएगा, पेर बनने का मतलब क्या, कहीं दो गुड़े दो आ गया, इसका मतलब द स्क्राइब समझे जैसे मैं कहें दूं कि 72 क्या एक पूर संख्या है 72 तो 72 को तुरंत गुड़ंठंड करके देखिए दो गुड़े दो गुड़े दो गुड़े तीन गुड़े तीन गुड़े बस ध्यान से देखिए सीधे दिखाई दे रहा 8, 9, 72 बेटा ये पूरवर संख्या नहीं है क्यों पूरवर नहीं है? ठीक है इसका पेर बन गया लेकिन ये दो क्या है? अनपेर्ड है कोई कह दे कि किस से गुड़ा कर दे कि ये पूरवर्ग हो जाएगी? बताईए किस से गुड़ा कर दे कि ये पूरवर्ग हो जाएगी? जहाँ पेर नहीं बन रहा है उसी से आप गुड़ा कर दीजे ये फिर पूरवर्ग हो जाएगी 72 दुना 100 क्या हो गया? 44 हो गई पूरवर्ग संख्या समझेगा? ऐसे ही आपका ये सवाल भी बनाया गया है कि आपको एक ऐसी छोटी से छोटी पूरवर्ग संख्या बतानी है छोटी से छोटी ये वर्ड याद रखिएगा ऐसी छोटी से छोटी पूरवर्ग आपको संख्या बतानी है जो 18, 21, 24, 27 से पूरटा क्या हो? बेटा भी भाजित हो, तो पूरवर्ग की बात आप समझ गयें, संख्या अगर पूरवर्ग होगी, तो उसके गुलन ठंडों में ध्यान रखिएगा, उसके गुलन ठंडों में पेर बनेगा, समान संख्याओं का जोडा बनेगा, और जहां अगर जोडा नहीं बन रहा है, इस हो जाए, तो आपका उत्तर क्या होगा, पूरवर्ग बनाने के लिए एक पेर ही तो चाहिए, तो कम से कम किस से गुडा करें कि ये पूरवर्ग हो जाएगा, सिंगल दो से गुडा कर दीजे बेटा, सिंगल दो से आप गुडा कर दीजे, इसका भी पेर हो जाएगा, और य 21-24-27 से कटने वाली छोटी से छोटी पूरवर संख्या बताईए तो बेटा LCM में हमारा सबसे पहला काम तो यही होता है कि हम कटने वाली संख्या निकालेंगे क्या करेंगे कटने वाली संख्या और कटने वाली संख्या क्या होगी 18-21-24-27 का LCM यह छोटी से छोटी कटने व इसके जानकारी के लिए पेर बनाते हैं, ये पेर बना है, ये पेर बना है, बेटा और दो, तीन, साथ का और कोई पेर नहीं बना है, आया समझ में, तो आप से छोटी से छोटी पूर्ण वर संख्या पूचा है, तो इसमें minimum हम एक दो, sorry, minimum एक दो का यहां multiply कर दें, minimum एक तीन का यहां multiply कर दें और एक साथ का multiply कर दें, तो हमारे जो remaining दो, तीन, साथ थें, जिनका पेर फॉर्म नहीं हो रहा था, फॉर्म हो जाएगा पेर, पेर बन जाएगा कि नहीं बताइए, तो हमको पेर ही बनाना है, ऐसी और भी बहुत सारी संख्याओं से गुड़ा करेंगे, तो यह पूड़े ही वर्ग रहेगा, लेकिन हमसे पूचा है छोटे से, छोटे संख्या आपको बताना है, जो की पूड़वर्ग हो और इणसे क्या हो विभाजित हो, तो सबसे पहला काम हमारा होता है, कटने वाली संख्या निकालना होता, यानि की अल सीयम निकालना होता ह सोचते हैं yeux सोचते ईब कि गुला करें तो गुला करणो सोचते मेंगे इसको कितना हो जाएगा गुला करने पर ए 1512.89 गुला करने पर यह तो बेटा है यह क्या होगा अब किसे गुला करे कि यह पूड़ वर्क बने सोच पाएंगे मताइए नहीं सोच पाएंगे, इसलिए इसको गुड़ा नहीं किया जाता पहले, इसको पहले गुड़ा नहीं करेंगे, आप बस यहाँ पर पेर बना लीजे, एक पेर, एक पेर, और जिनका पेर नहीं बनता, आप उनका पेर तयार कर लीजे, इसमें किससे गुड़ा कर दें, गुड़े द 63 यह आपकी संख्या हो जाएगी यह पूर्वर्ग संख्या होगी 63 504 हर एक बच्चा देखेगा 63 504 यह आपकी पूर्वर्ग संख्या हो जाएगी इस तरीके से आप अपना अंसर करेंगे बहुत आसान तरीका है यह पूर्वर्ग संख्या छोटी से छोटी कटने वाली पूर इस तरीके से आप LCM निकाल लिए, LCM निकाल लिए आपने, LCM एक ऐसी संख्या होती है, जो दी गई संख्याओं से पूर्टा क्या होती है, विभाजित होती है, ठीक, तो यहाँ आपने उसको लिख दिया, यहाँ पर, ध्यान से देखिएगा, LCM मैंने लिख दिया, यह हमारा पूर्वर्ग है कि नहीं है, आइए चेक करते हैं, अगर यह पूर्वर्ग हो जाए तो वही हमारा उत्तर होगा, लेकिन अगर पूर्वर्ग ना हो तो पूर्वर्ग बनाना पड़ेगा, पूर्वर्ग बनाने के लिए, जिनका जिनका पेर नहीं मिलता, आप उसी से क्या क यह चोटी से चोटी पूर्वर संख्या है, जो इन सब से क्या हो रही है, विभाजित हो रही है, इसके पहले अब कोई पूर्वर संख्या नहीं होगी, इसके बाद बहुत सारी पूर्वर संख्या होंगी, लेहिन इसके पहले कोई पूर्वर संख्या नहीं है, यानि कि यही चोटी से चोटी पूडवर्संख्या है, देखिए, यहां दो का एक पेर बना, यहां दो का पेर बना लिया, यहां तीन का पेर बना लिया, यहां साथ का पेर बना लिया हमने, तो जहां जो requirement हो पेर बनाने की, आप उसको complete करिए, ठीक है, हो गया, अब देखिए, यह बहुत बेहतरीन तरीका है पूर्वर्ग वाला, clearly आप लोगों को आना चाहिए, अब देखिए, ध्यान से देखिएगा, ऐसे सवालों को GTO करने में कठिनाई के सामना करना पड़ता है, option इस टाइप से बना है, कि आपको कठाने में सब को चेक करना पड़ेगा, properly, ठीक है, 18, 21, 27, तो, देखिएगा, 18, 4 से कटने वाली कौन्टों सी संख्या हैं, भाई कोई संख्या आपकी 24 से कट रही है, तो 4 से भी कटेगी, option दिखाई दे रहा है, आपका A भी है, B भी है, और C भी है, बस D आपका 4 से कटने वाली संख्या नहीं है, विभाजिता ही चेक करना है इसमें अब देखिए, A, B, C का क्या है बेटा, multiple है, थोड़ा मेहनत करना पड़ेगा इसमें, इसमें ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, विभाजिता से होता तो खेर है, लिए इस तरीके से option set कर दिया है, कि जब तक option से आप check करेंगे, इस तरीके से उत्तर की प्राप्ती हो जाए तो इसको GTO आईए, हम लोग नहीं करते हैं, आईए, चली अगला question, अब इसके बाद बेटा, आपका छटे नंबर का सवाल है, वा छोटी से छोटी संख्या, ग्याद कीजे जो पूर वर्ग भी हो, और 3, 4, 7, 10, 12 से पूरी पूरी तरह से क्या हो, विभाजितो, काम वही कर करना है आपको, क्या करना है, लिखेंगे यहाँ पर, चटे नंबर पर आईए, 3, 4, 7, 10, 12 का, क्या निकलेगा, LCM, LCM निकालने से क्या पता चलेगा, छोटी से छोटी से छोटी विभाजित होने वाली संख्या, LCM ही वो ऐसी संख्या होती है, जो दी गई संख्याओं से तो पहले पूर वर्ग छोड़कर हम छोटी से छोटी कटने वाली संख्या निकालेंगे, तो 2 से लगाईए भाग, 3, 2, 7, 5, और 6, फिर 2 से, 3, 1, 7, 5, और 3, फिर किस से, 3 से, 1, 1, 7, 5, 1, फिर 5 से, 1, 1, 7, 1, फिर बेटा किस से, 7 से, अब देखिए, इसका पेयर बन रहा है, इसका पेयर बन रहा है, इसका पेयर नहीं बन रहा है, तो किस से गुड़ा कर दें, किस से गुड़ा कर दें, 3 से गुड़ा, इसका पेयर नहीं बन रहा है, तो किस से गुड़ा, 5 से गुड़ा, इसका पेयर नहीं बन रहा है, किस से गुड़ा, 7 से गुड़ा, तो बेटा पाँच गुड़े पाँच और गुड़े साथ गुड़े साथ देखी एक्स्टा यहीं multiply कर लिया हमने ठीक है एक्स्टा यहीं multiply कर लिया कितना रहा है भिष्ट संख्या 44 44 100 बिटा आंसर आ रहा है गुड़ा करने पर यह आएगा 44 100 ध्यान दीजेगा हर एक बच्चा ध्यान दे GTO करना इसको एक बार में उत्तर की प्राप्ति कर लेंगे method 2 आपको पता है कि संख्या किस से कट रही है बेटा 10 से भी कट रही है ध्यान से देखिएगा 3, 4, 10 और 12 यह भी भाजिता के नियम से कर रहा हूं मैं GTO 3, 4, 7, 10 और 12 से यह कटने वाली पूर वर संख्या है तो आंसर बेटा हमारा वही सही होगा जिसके इकाई के अंग पर क्या आएगा 0 आएगा समझे ध्यान से GTO में साफ दिखाई दे रहा है यहां कर देता हूं बहुत बढ़ियां तरीका है यह सब GTO PTO ध्यान दीजे आप्शन A है 44, 200 74 B है 44, 100 C है 43, 875 और बेटा D है 42 42, 835 देखिए यह GTO का मैथड है पिछले में थोड़ा मुश्किल था कई सारे आप्शन सिमिलर टाइप के थे इसलिए आप लगा सकते है वहाँ भी GTO लेकिन आप बेसिक से भी जल्द ही कोशन कर सकते हैं बिना प्रॉब्लम के देखिएगा GTO में अगर हम आएंगे तो संख्या जो होनी चाहिए वो 10 से पूर्टा विबाजित होनी चाहिए इन चारों में 10 से कटने वाली संख्या आप हमको बता दीजे कौन है यही है और यह एक अकेला आंसर है एक अकेला आंसर यही दिखाई दे रहा है और किसी को भी आप चक करेंगे तो वो 10 से कटने लाइक बेटा नहीं है इसलिए आंसर क्या होगा 44 100 होगा सेकेंडो में उत्तर दे के आगे बढ़ जाएंगे इसका आप LCM में हमेशा GTO ट्राई करना चाहिए हमेशा GTO ट्राई करना चाहिए उत्तर सेकेंडो में दे के आगे बढ़ जाएंगे लेकिन सेकेंडो का मतलब यह नहीं कि कॉंसेट छोड़ दे सवाल कैसे लगता है वो आप नहीं छोड़ सकते उसको तो आपको फॉलू करना ही करना है आईए चलिए अब इसके बाद कोश्य नंबर सिक्स जो है सिक्स के बाद क्या है सैवेन है आईए देखी वह चोटी से चोटी संक्या ग्याद कीजिए जिसमें 6,8 और 9 का पूरा पूरा भाग भी चला जाता है और संक्या पूर वर्ग भी है करें जीटियो करिए जीटियो ध्यान से देखिएगा 225 हो ही नहीं सकता कि हो जाएगा 256 हो पाएगा बेटा बताइए नहीं हो पाएगा 179 हो रहा है आप चेक कर सकते हैं कि कौन सा ऑप्शन इसमें 6,8,9 से कट रहा है तो पहली चीज जो संक्या 8 से कट रही है वो 4 से भी कटेगी तो वो 225 और ये 179 तो ऐसे ही कैंसिल हो गया बचा 256 और 144 तो अगर संक्या आपकी 9 से कट रही है तो अंकों का योग भी 9 से विभाजित होना चाहिए 4,8,8,9 ये कट रहा है 6,5,11,2,13 नहीं कट रहा है तो आंसर सीधे क्या होगा D तो बेटा GTO कर दिया मैंने इस तो क्या कर दिया GTO कर दिया आराम से उत्तर की प्राप विभाजिता का नियम पढ़ा दिया जाएगा मैंने अपने पुराने बच्चों को पढ़ाया है जो नंबर सिस्टम से पढ़ रहा है जो मेरे नए बच्चे आए हैं आज यूटूब वाली क्लास को फॉलो अवश्र कर दीजेगा विभाजिता जब तक नहीं सीखेंगे GTO म मज़ा आएगा ही नहीं विभाजिता इसके लिए जानना बहुत ज़रूरी है GTO करने के लिए आए बटा अगला कोश्चन है आठवे नंबर का आठवे नंबर का कोश्चन है कोई बोलेगा नहीं अभी 1.6 0.32 0.64 0.064 ऐसे है का बेटा LCM आपको बताना है चली आप बताईए इसका LCM बताना है आपको देखे कौन बच्चा गड़ता है यूटूब के कमेंट मोबाइल दीजे मेरा वीडियो को जरा आप लोग लाइक और शेयर कर दीजे वीडियो को आप लोग लाइक और शेयर कर दीजे अभी काफी कम लोग वाचिंग में हैं आपको यूटूब पर पढ़ाए जा रहा है आप पढ़ाई करिये अभी ऑफ-लाइन वाले बच्चे अब ज्यादा मत रोए एक महीने तक मैं आपकी क्लास यूटूब पर चला दे रहा हूं सभी बच्चों की ऑफ-लाइन वालों की यह आपका इसमें क्या क्या पढ़ा तो मैं आपको LCM, complete LCM SCF, इसनी सूचना आप हर तरीके से, सबको बता दीजिए, लाइव आके बच्चे पढ़ लें क्योंकि यह topic आपका अब इस साल नहीं चलेगा, मतलब next session में ही चलेगा, coaching खुल भी गए इधर, तो यह topic जब मैं YouTube पर पढ़ाया रहूंगा, तो फरजी भीड़ बढ़ाने की ज़रुवत है नहीं, तो यह topics जो है, मैं आपके YouTube पर पढ़ा दूगा, और delete भी होगा YouTube का वीडियो, याद रखिएगा, ज्यादा नहीं रखा जा सकता, LCM SCF चलेगा, फिर उसके बाद, square root, cube root, फिर उसके बाद, indices certs, फिर उसके बाद, हर एक्जाम के लिए important topic है, decimal fraction, फिर, यह, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, चाह, टॉपिक मैं YouTube पर पढ़ाने जा रहा हूँ, एक महीने से उपर ही लग जाएगा, मान लीजे, तो जो भी हमारे offline वाले student है, एक 11.15 live class का time रहेगा, एक 11.15, आज वैसे मैं 11.11 बजे ले रहा हूँ, लेट हूँ मैं, ठीक है, आप लोग यह class कर लीजे, और live आकर कर लीजे, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक सूचना दे दीजे, मैं यह topic अपने offline वाले बच्चों को भी पढ़ा दे रहा हूँ, फिर यह जब आप लोग class करने के लिए आएंगे, तो यह उस समय नहीं चलेगा, याद रखिएगा, यह बाद में अब चलेगा, यह अब आपका March, जो अगला March April आएगा, उसके बाद यह पढ़ाए जाएगा, अभी पढ़े लीजेए इसको, आप लोग YouTube पे ही, ठीक है, चलिए, बिटा answer क्या क्या दिया है, आप लोग ने, जड़ा मैं देख लूँ, आप लोग क्या answer? answer जो आ रहा है, statics नहीं होता है, बिटा, श्रवन मौर्या, statistic होता है, ठीक है, सांखी की, आप उसकी बात कर रहा है, 6.4 किसी ने answer दिया है, 1.6 किसी ने answer दिया है, 6.4 answer दिया गया है, 3.2 answer दिया गया है, LCM कैसे find हो रहा है, आप पहला वीडियो देखिए, ठीक है, अमन गुपता याद रखिए, यह सब, हाँ, 1.6 maximum बच्चों ने answer कर रहा है, ठीक है, देखिए बेटा, इसको साफ-साफ दिखाया गया है यहाँ पर, कि एक संख्या 1.6 है, यह 0.32 है, यह 0.064 है, LCM चाहिए तो आपको बताएगा, LCM डारेक्ट निकाला जा सकता है, सबसे बड़ी बाली संख्या, उठा लिजे 1.6, उठा लिया, 1.6 में अब देखिए, क्या 0.32 का भाग जा रहा है, 100% यह 0.32 का भाग जा रहा है, जा रहा है कि नहीं जा रहा है, जा रहा है, क्या 0.064 का भाग जा रहा है, हाँ, भाग पूरा पूरा जा रहा है, मतलब भाग पूरा जाने का मतलब वैल्यू पूलांक में आए, कट जाए पूलांक में ऐसा नहीं कि एक बटा कुछ आ गया या एक बटा बीस आ गया एक बटा चालीस आ गया ऐसा नहीं पूरा भाग जाना चाहिए जैसे 1.6 में आप 0.32 का भाग लगाएंगे तो बताईए दशमलो दो अंकी धर तो दो अंकी धर आने में कितना हो गया बता सोलह यह 10 हो गया और यह 2 हो गया पांच बर में गया की नहीं बताईए 1.6 में 0.32 का जाने में बटा पांच बार में गया की नहीं गया, ज़ा रहा है हर एक बच्छा देखें पूल में पूरांग GBWオンी चाहिए जो भाग जो भाग फलाना चाहिए जो आने चाहिए वह 0.064 का भाग करेंगे कितनी बार भाग जाएगा बताइए 25 बार भाग जा रहा है करके देख लीजे यहां हो गया 16 00 by 64 तो ध्यान दीजेगा आप इसको 4 से कटा सकते हैं तो या 16 से कटाईए तो यह 100 हो जाएगा और 16 64 कितनी बार में 25 बार में गया कि नहीं भाग पूरा पूरा अगर जा रहा है संक्या में इसका मतलब बोला जाएगा पूरी तरह से कट रहा है तो हमारा यह जो 1.6 दिखाई दे रहा है 1.6 जो दिख रहा है वो 0.32 से भी विभाजित है और 0.064 से भी विभाजित है तो हमारा जो LCM होगा वो हो जाएगा 1.6 बच्चों ने गलती कहां की है 6.4 भी कई लोगों ने आंसर करा है मैं उस पर चर्चा कर लेता हूँ बच्चों ने गलत कैसे किया है बच्चों ने ये काम किया है इसको लिख दिया 16 बटा 10 इसको लिख दिया 32 बटा 100 इसको लिख दिया 64 बटा 1000 लिख सकते हैं इसको बच्चों ने इसका LCM निकाला है बच्चों ने इसका LCM निकाला है तो उपर वाले का देखिए भिन्नों क लासा निकालने का एक तरीका होता है यह भिन्न बन गया है तो भिन्नों का लासा निकालने का तरीका होता है भिन्नों का i altłem बराबर होता है अंशो का कि लसा जैयल सीम की बटा हरो का ben ऐसी x metode yahouta ठीक बिनों का ngamber hanagini निकालने का यह फॉर्मुला होता को याद रखना आगया भी कराएंगे भी important का आज का ऑा है और कुछ लों ने गरात आंसर दिया है यह बिननना यहint है यह भी भिन है तो भिन्नों का लिकालना तो अंशों का निकाल लेंगे LCM 16 32 64 ऐसे ही बच्चों ने गलती की है और इसका 10 100 1000 का SCF और यह LCM है पता है इसका उपर LCM कितना रहा है 64 SCF कितना बिटा आएगा 10 SCF निकालना भी सिखाया नहीं है लेकिन जो मैक्सिमम बड़ी से बड़ी संख्या हो जो इन तीनों को काटे भई यह CFS जो कि क्या होगी 10 यहां से आ रहा है 6.4 यहां से क्या आ रहा है 6.4 ध्यान दीजेगा यह गलत है ऐसे ही कई सारे बच्चों ने 6.4 आंसर दिया यह गलत है तो क्यों गलत है बेटा जब तक आप भिन में यह देख रहा है भिन में ले आए हैं आप जब तक इसको कटा के छोटा ना कर लें रेडियूस ना कर लें तब तक यह format नहीं लगता याद रखिएगा इसको छोटा क करना जरूरी है छोटा करेंगे यह ऐसे किया है तब आप लोग ने आंसर गलत दिया 6.4 छोटी-छोटी कमियों को ही हम बेसिक से सुधारते हैं कि आगे आपसे बड़े-बड़े ब्लंडर ना हो देखिए यह हो गया कटेगा आपका दो से तो आठ बटा पांच आगया इस चाकटे आपका-चार से कटेगा तो चारवाटे बट्यस और यह 25 यह किससे कटेगा-ग-चाठ सुपरासकते हैं। 8 टाइं 64 और यह कितना बेटा 8 से कटेगा तो 125 आ जाएगा अब हमारा जो पैटर्न होगा वो क्या होगा अंशो का LCM 8 8 8 का LCM और बटा में क्या 5 25 और 125 का LCM यहीं छोटी सी मिस्टेक हुई है आपसे अब मुझे पूरी उम्मीद है कि जीवन बर ऐसी गलती आपसे नहीं होग जब तक इसको आप कटाएंगे नहीं तब तक यह फॉर्मूला अप्लाई नहीं होता नहीं तो आंसर गडबड आ सकता है पता चला कहीं सही भी हो जाए लेकिन मैक्सिमम जगह गलती आ जाएगा आंसर 8 8 8 का LCM बटा में 5 25 125 का SCF 8 8 8 8 का LCM तो 8 होगा और 5 25 125 का SCF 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 अभी निकालना सिखाया नहीं है लेकिन परिभाशा तो क्लियर है बड़ी से बड़ी संख्या जो दी गई संख्याओं को काट दे तो इसमें पांच ही है जो सब को काटेगी तो बेटा पांच कर देंगे तो बेटा यहां से भी 1.6 आएगा यह भी क्या आ रहा है 1.6 आ रहा है तो जो गल्ती आपसे हो रही थी अब मुझे लगता है 6.4 वालों से ऐसी गल्ती नहीं होगी जीवन भर जीवन भर नवीन शर्मा डेली क्लास से टाइम एक घंटे नहीं बेटा एक घंटा पंद्रह मेंटा अभी थोड़ी हमारी रूटीन चेंज हो गई है इसलिए मैं लेट हूँ मैं पंद्रह मेंट लेट हूँ लेकिन पढ़ाऊंगा एक ही घंटे ठीक है गौरव अरनंव जीटी ओं में जो हम बोल रहा हैं वो समझ में नहीं आ रहा क्योंकि आपको स्क्राइब को नहीं प्रैक्टिस नहीं है इसलिए नहीं समझ पा रहा आप आप आफ आफिस नंबर पर पता करिए प्रियम स्रिवास्तो पुरानी आईडी पर एडमिशन लेने पर वहीं से क्लास नहीं ऐसा नहीं है आप यह सब आफिस से संपर कर लिया करिये आफिस का नंबर दिया जा रहा है कमेंड में चलिए चलिए हर एक बच्चा ध्यान दे तो बच्चो ध्यान दीजेगा यह सिस्टम है आपका अब हम आएंगे अगले कोश्चन पर आगे अगला सवाल देखिएगा सब छोटे-छोटे सवाल है ऐसा नहीं है कि नहीं आता पेपर में जिनको जीटियों में बच्चों को प्रॉब्ल आप फटा फटा आप चेक कर पाएंगे और कर लेंगे कोश्चन थोड़ा साज भैंकर राहूल सर मैक्सिमम सवालों के साथ डिविजबिल्टी पढ़ा दीजे अच्छे से में में पहले डिविजबिल्टी पढ़ा दीजे कौन टॉन सा दो का तीन का पांच का चार का आठ क नौ का 11 का इतना पढ़ा दीजे इतना ऐसे फी हो जाती काम हो जाएगा यही में पढ़ा दीजे बच्चों छले आई देखिए और आपका ऊगहे मन करे तो और पढ़ा दीजेगा पूरा पढ़ा दीजे आई चले देखिए बटाओ अगला जवाल है अगलाニ्गा अगला अब आईए देखी, अगला कोश्चन है, कोश्चन नमबर 9 है, आपका 9 नमबर का प्रश्चन है, पच्पन 550 और 0.0055 का LCM पूचा गया, औरहल बता पाएंगे आप, LCM क्या हो बता, सबसे बड़ी संख्या 500, 50 है, बस चेक करिए आप, 550, क्या 55, 550 तो 550 से कटे गई, क्या 55 से कट रहा है, हाँ, 100% कट रहा है, क्या 550.0055 से कटेगा, exactly कटेगा, सीधे सीधे कट रहा है, यानि कि 550 ही क्या होगा बता आपका, LCM होगा, आपको ऐसे उत्तर दे देना ह है, इस तरीके से आपको आंसर कर देना, बिना प्रॉब्लम के, बाकी एक तरीका वही है, पच्पन बटा में, पच्पन, 550 और ये, पच्पन बटा में, सीधे 10,000 वाला भी सिस्टम है, आप उससे भी कर सकते हैं, अंशों का, कटाने के बाद करेंगे, अंशों का, अंशों क के कोश्चन पर आजाईए, कोश्चन नंबर 9, अच्छा, ये 10 नंबर के कोश्चन पर आईए, बिटा, सभी लोग, 10 नंबर के कोश्चन पर आईए, कोश्चन नंबर 10, लिखा है, 2 by 7, 9 by 14, 5 by 7, विशेश बात क्या है, कि आपको चेक करना है, क्या ये छोटे से छोटे फॉर्म में, रेडियूज फॉर्म में लिखा है कि नहीं, आपको इस पर ध्यान देना है, हर एक बच्चा ध्यान देगा, हर एक बच्चा ध्यान देगा, चलिए, simplest form में लिखा है, आप इसको आगे further break नहीं कर सकते हैं, दो बटा साथ है, आगे नहीं काटा जा सकता, नौ बटा 14 आगे नहीं कर सकता, पांच बटा साथ आगे नहीं कर सकता, तो सीदे, इसका ICM निकाल लेंगे, तो भिन्नो का फिर से एक बार formula लिख रहा हूं, मैं, अक्स बटा में हरो का मासा हो गया अब देखिए अन्शों का लासा बेटा क्या होगा दो नौ पाच का LCM बटा में हर देखिए क्या है साथ 14 साथ का SCF तो LCM क्या होगा औरल बता सकते हैं 295 का LCM कितना बताई सीधे सीधे दिखाई दे रहा कितना बेटा बड़ी संख्या हो गई 9 वैसे भी कुछ भी कौमन नहीं तो सबका गुड़ा बताया था मैंने कर ली 295 में एक के लावा कुछ भी कौमन नहीं सीधे मल्टिप्लाई कर ल smartphone चाहिए धयां से देखेगा क्या हो गया दो 9 5 इसमें से कोई भी संख्या आपस में भी नहीं कट रहिए पहस में भी कोई संख्या नहीं कट रहे ध्यां से देखेगा तो गुड़ायी हो जाएगा लिकितना रहा है भिन्व का लॉसा निकालने का तरीका क्या अन्शो का लॉसा बटा हरों का मासा ठीक है? चली आगे देखिए ये formula इसले बनाया जाता है कि एक ऐसी संख्या मिले सुनिए, ये formula इसले बनाया जाता है कि 90 बटा साथ एक ऐसी संख्या हो जिसमें हम 2 बटा 7 से भाग दें तो ये पूरा-पूरा क्या हो जाए? कट जाए. पूरा-पूरा क्या हो जाए? कट जाए. तो देखिए इसमें पैटर्न क्या बनता है? 90 बटा में 7 गुड़े 7 बटा में क्या आता है? 2. आया समझ में 7 बटा में क्या आता है? 2. तो कुल मिला देखे, यह formula बनाया क्यों गया, यह मैं बता रहा हूँ, देखे, अगर मैंने भिन्नो का लसा इस तरीके से निकाला, अंशो का लसा बटा हरो का मसा, तो हमारा 90 बटा साथ आ रहा है, यह एक ऐसी संख्या है, जो इन सबसे विभाजित होगी, आईए विभाजितर के देखते हैं, 90 बटा साथ बटा दो बटा साथ, पूरांक में इसका भागफल आएगा, देखे, तो फाइनली बन रहा है, 90 बटा साथ गुड़े साथ बटा दो, बना यह चीज, अगले वालों को चेक करेंगे, तो 90 बटा साथ, अब बटा क्या, 9 बटा 14, तो यह बनेगा 90 बटा साथ 90 को 2 से, 9 से, और आगे लिखेंगे, तो 5 से क्या होना है, कटना है, तो 90 क्या होगा, 295 का LCM होगा, 90 क्या होगा 295 का LCM होगा, और बेटा देखिएगा, यह जो 7 है, 7 से 7, 14 साथ को कटना है, इसलिए इसका क्या होगा यह, SCF होगा, इसलिए क्या होगा, साथ से 7, 14 साथ को सकता है इसलिए इसलिए, ईसलिए ऐसा पैटरन बनाये गया है कि हमारा जो भागफल आये वो पूराइंक में прилशखने बने कि अऊद이ी तो बोलेंगे कि संख्या दी गई संख्यासे कट रही है, बताये बाट पूरा अंक में क्यों होता है दुबारा से सुन लीजे इस approach के माध्यम से आपने एक संख्या निकाली 90 बटा साथ तो अगर ये संख्या ऐसी है कि इससे भाग चला जाएगा इससे भी चला जाएगा तो आईए देखते हैं जा रहा है कि नबबे बटा साथ बटा में दो बटा साथ लिखने का तरीका होगा नबबे बटा साथ गोड़े साथ बटा दो होगा अगला वाला क्या होगा नबबे कटना है समझिएगा उसी तरह से आपका पांच से भी क्या होगा 90 को कटना रहेगा समझिए इसलिए 295 का LCM होता है 90 जो है 295 का क्या है LCM है 295 का क्या है LCM है समझिएगा 295 का LCM है 9 5 से कटेगा और सुनिएगा यह 7 जो है 7 से यह कटना चाहिए तब आपका पूल आंक में आन्सर आएगा देखिएगा 7 बटा क्या हुआ है 7 बटा 7 यानि कि इसके 7 से यह कट रहा है फिर इसके 7 से यह 14 कटेगा उसी तरह से इसी के साथ से यह साथ कटेगा मतलब हमें यहां एक ऐसी संख्या चाहिए जो साथ 14 साथ को काटे तो वो क्या होगी इनका SCF होगी इसलिए उपर वाले का LCM और नीचे वाले का बेटा SCF लिया जाता है हर एक बच्चा जिम्मेदारी से ध्यान देगा समझ में आया तो यह तरीका है ठीक है क्यों नहीं चले आप लोग कन्फ्यूज हो जाते हैं क्या चीजों को लेकर देखिए यह क्लास लगातार मैं बेसिक वाली चीज चीजे दे रहा हूं जब कोचिंग खुलेगी तो यह टॉपिक के लिए प्रिश्राइज नहीं करिएगा हर बच्चों तक यह सूचना पहुचा दीजे कि कुछ टॉपिक हैं जो वसीम सर आपकी यूटूब पे फ्री पढ़ा रहे हैं यूटूब पे मैंने इस तरह से कहा जा तो कई सारी चीजे फ्री पढ़ा दी बताइए मैंने आपका रेशियो पढ़ाया मैंने आपका वर्क अंटाइम मिक्स प्रपोर्श तो आपका सेट हो गया न अच्छे से सली वोलंटा इस्टूडेंट है ठीक है चल रहा है आज क्यों नहीं चलेगा ओके थैंक यू बच्चों श्यूमिश्णा नेपाल में भी फेमस है अच्छा चली बहुत बढ़ी है प्रतिक्षा सिंग आप इसाई के लिए मैस की चाहिए तो बेटा कर लीजैंगे लीवोलंट पे चल तो रहा है चल रहा है क्लास लीव ओलन पे परिशान नहों आप लोग ठीक है जाने से पहले बेटा वीडियो को लाइक कर दीजेगा और शेयर कर दीजेगा जो बच्चे नए हैं चैनल को सब्स्राइब नहीं किये हैं ज्यादा से ज्यादा सब्स्राइब कर लें चलिए ओके थांक्यू